मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को इस बात का बड़ा गुरूर रहता है कि Nalanda हमारा, Nalanda के हम, Nalanda हमारा गढ़। देखिए, अब गढ़ वढ़ किसी का भी नहीं है, सभी गढ़ ढह गए हैं। Nalanda से ही समझा जा सकता है कि बिहार के अन्य विभाग में जो है, अन्य जिलों में क्या आक्रोश होगा जब उनके गृह जिले में इतने आक्रोशित लोग हैं। इस बार तो नीतीश कुमार जी का सूपड़ा साफ हो जाएगा। मैं बहुत गंभीरता से बोल रहा हूं। दो हज़ार चौबीस में भी और दो हज़ार पच्चीस में भी उनके दलों के लोग ही उनका विरोध कर रहे हैं। संयोजक बनने से रहे, प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनने से रहे। भाई, जिससे बिहार नहीं संभला, देश क्या संभलेगा।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Live Bihar में। मैं आपके साथ रूपम। देखिए, लोकसभा का चुनाव आने वाला है और उससे पहले chirag paswan पहुंचते हैं Nalanda और Nalanda में जनसंवाद कार्यक्रम भी वो रखते हैं और कहा जा रहा है कि काफ़ी भीड़ उमड़ता है। अब chirag paswan, हालांकि अब वो एन डी ए के एक पार्ट बन चुके हैं, बी जे पी का उनका पूरा सपोर्ट हो चुका है, तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि बी जे पी के भी जो भीड़ है, जो कार्यकर्ता है, वो वहाँ पर पहुँचे होंगे और काफ़ी भीड़ हुई। Nalanda जो कि nitish kumar का गढ़ माना जाता है और वहाँ पर जाकर दहाड़ना chirag paswan का एक अलग ही वो दृश्य बयां कर रहा था। हम आपको बता दें कि जो खबरें सामने आ रही है कि अब nitish kumar जी की हालत काफ़ी ख़राब हो रही है, मतलब chirag paswan का Nalanda में जनसंवाद कार्यक्रम रखने के बाद। चलिए, क्या कुछ असर पड़ेगा लोकसभा के चुनाव पर nitish kumar जी पर? क्या nitish kumar जी अब एक अलग ही वो प्रोग्राम बनाएंगे, अपने लोगों को जुटाएंगे, कैसे क्या करना है, सारा कुछ जो कार्यक्रम होगा, थोड़ा हम बात करते हैं। हमारे साथ लोजपा रामविलास पासवान की पार्टी से ही हमारे साथ जुड़े हुए हैं राजेश भट्ट जी, जो कि मुख्य प्रवक्ता हैं वहाँ के। राजेश भट्ट जी, आप भी उस समय जब Nalanda में यह कार्यक्रम हो रहा था उस समय मौजूद थे, क्या कुछ दृश्य था वहाँ पर और क्या जाने के बाद आपके पार्टी पे, बी जे पी पे, एन डी ए पे क्या कुछ असर पड़ा?
देखिए, विहंगम दृश्य था। वैसे तो हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री chirag paswan जी का जहां भी जनसंवाद कार्यक्रम होता है, अपार जनसैलाब जो है उमड़ता है। लोगों में जो आकर्षण है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष के प्रति या हमारे पार्टी के विजन के प्रति, जो बिहार फर्स्ट और बिहारी फर्स्ट हम लोगों ने जो है विकास का मॉडल जो तैयार किया है, पूरे बिहार के, के समावेशी और समेकित विकास का जो मॉडल है, उसके प्रति जो जनाधार बढ़ रहा है लगातार से, उसका एक उत्कृष्ट नमूना जो है परसों चंडी की सभा में जो है देखने को मिली है। चंडी में अपार जनसैलाब, आप समझ सकते हैं कि मुख्यमंत्री nitish kumar जी को इस बात का बड़ा गुरूर रहता है कि Nalanda हमारा, Nalanda के हम, Nalanda हमारा गढ़। देखिए, अब गढ़ वढ़ किसी का भी नहीं है, सभी गढ़ ढह गए हैं। इस बात का प्रमाण ज्वलंत जो है Nalanda के चंडी में देखा गया, उससे पहले थरथरी में देखा गया, और Nalanda में जितनी भी सभाएं हुई चिराग जी की, उन वहाँ देखा गया कि नीतीश जी के विरुद्ध जो है आक्रोश किस प्रकार है जनता में, और वो जनाक्रोश स्पष्ट रूप से दिख रहा था जो भीड़ में यहाँ देखा गया।
अच्छा।
लोगों ने जय जयकारा लगाया, नीतीश कुमार जी के मुर्दाबाद के नारे लगे। इस बात से स्पष्ट समझा जा सकता है कि बिहार की जनता nitish kumar जी से कितना उब चुकी है, कितना भर चुकी है और nitish kumar जी को कितना चाहती है। अब
राजेश भट्ट जी, एक सवाल है मेरा कि जिस तरह से पहले भी chirag paswan ये कहते नजर आते थे, मतलब एक nitish kumar के खिलाफ हमेशा बोलते थे, भाई हर कोई किसी का लिए थोड़ा उनके लिए सॉफ्ट कॉर्नर था, लेकिन nitish kumar ने मेरे साथ ये किया, nitish kumar ने मेरे साथ ये किया, और nitish kumar के खिलाफ हमेशा खड़ा होना और उनके गढ़ में जाकर चुनाव से पहले इस तरह से करना, आखिर Nalanda ही क्यों चुना गया?
नहीं, Nalanda नहीं, हम तो बिहार, पूरे बिहार में जा रहे हैं। Nalanda का क्रम चल रहा था, Nalanda में कार्यक्रम हुआ और Nalanda से ही समझा जा सकता है कि बिहार के अन्य विभाग में जो है, अन्य जिलों में क्या आक्रोश होगा जब उनके गृह जिले में इतने आक्रोशित लोग हैं, उनके विरुद्ध एकदम सामने आमने सामने खड़े हैं लोग। nitish kumar मुर्देबाद के नारे रख रहे हैं, तो ये आप समझ सकती हैं कि Nalanda में जो एक मिथ्या थी कि nitish kumar का गढ़, nitish kumar जी का Nalanda, तो गृह क्षेत्र में ही ये हालत है, तो कमोबेश बिहार के अन्य प्रदेश जिलों में क्या हालत होगी।
बड़ी बात। अब बात करते हैं हम क्षति होने की बात करते हैं, चुनाव की, चुनाव आ रहा है तो पहले भी सुन रहे हैं कि chirag paswan की वजह से काफ़ी क्षति हुई है nitish kumar की, और अब आगे
नहीं, दो हज़ार बीस में तो आपने देखा है कि बिहार की जनता ने उन्हें नकारते हुए तीसरे नंबर की पार्टी बना दी।
chirag paswan की वजह से
छत्तीस सीटों का उन्हें नुकसान सहना पड़ा, उन्होंने स्वयं स्वीकारा था और उनके तमाम नेताओं ने चुनाव के बाद जो समीक्षा की मीटिंग हुई थी उसमें तमाम जो है उनके प्रत्याशियों ने इस बात को स्वीकारा और माननीय नीतीश कुमार जी ने भी स्वीकारा कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan जी के नेतृत्व में जो हमारा लड़ाई हुआ उसका जो परिणाम है कि छत्तीस सीटों पे जो है हार हुई और लगभग आधे पे सिमट गए।
क्या स्वीकार?
तो nitish kumar जी को तो जनता ने नकार दिया है, तीसरे नंबर की पार्टी बनाया था।
तो अब तो जाहिर सी बात है कि डर और ज़्यादा हो गया होगा।
देखिए, इस बार तो nitish kumar जी का सूपड़ा साफ हो जाएगा, मैं बहुत गंभीरता से बोल रहा हूं।
अच्छा,
दो हज़ार चौबीस में भी और दो हज़ार पच्चीस में भी। दो हज़ार चौबीस में उन्होंने एक दिवा स्वप्न देखा था, I dot N dot D dot I dot A का एक दिवा स्वप्न था कि इसका संयोजक हम बने बनेंगे, प्रधानमंत्री के उम्मीदवार बनेंगे।
का नाम बताया जा रहा है।
अब तो आप देख रहे हैं उनके दलों के लोग ही उनका विरोध कर रहे हैं, संयोजक बनने से रहे, प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनने से रहे।
भाई, जिससे बिहार नहीं संभला देश क्या संभलेगा?
अच्छा,
कौन देश का, देश की जनता जो है इनको वोट देगा? इसलिए कि ऐसा पुल बनाए जो बनने से पहले ही ढह जाए।
अच्छा, अब आगे की रणनीति क्या है आप लोगों की, कैसे नीतीश कुमार जी को पीछे करें?
पूरे देश में कोई भ्रष्टाचार तो नहीं ना चाहेगा nitish kumar की तरह। जिस तरह से बिहार में भ्रष्टाचार का आलम है, लूट, हत्या, अपराधियों का बोलबाला, पूरे देश में कोई नहीं ना चाहेगा। तो ये कौन सा देश में मॉडल जाए?
मतलब मेरा कहने का मतलब आप लोगों की रणनीति अब आगे की क्या है, किस तरह से nitish kumar को आप लोग पछाड़ेंगे?
देखिए, हम लोगों को नहीं पछाड़ना है। उनकी गलत नीतियों के कारण जो बिहार जो है आज बर्बादी के कगार पर खड़ी है। बिहार की जनता अब इनसे उब चुकी है, उनका मन भर चुका है और अब इंतजार है सिर्फ एक चुनाव का।
मतलब ये गलत नीतियां आप जनता के पास बताएंगे?
चुनाव बिल्कुल, हम तो तमाम लोगों के पास, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष या हमारे पार्टी के तमाम नेता, या मैं भी कहीं जाता हूं संबोधन में, तो निश्चित तौर पर उन तमाम गलत नीतियों के कारण, जिस कारण जो है बिहार बर्बाद है, आज पलायन करने को मजबूर हैं, चाहे वो मजदूर हो, छात्र हो, किसान हो। किसान की बदहाली ये है कि अभी भी रोपनी नहीं हुई है। आप देख रही होंगी तीस परसेंट भी रोपनी पूरे बिहार में नहीं हुई है और बावजूद सूखाग्रस्त जो है क्षेत्र घोषित करने से nitish kumar जी परहेज कर रहे हैं।
चलिए, हम्म,
तो निश्चित तौर पर इन सबों सब चीज़ों को लेकर हम जनता के जब बीच जाएंगे तो nitish kumar कहीं टिकेंगे ही नहीं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने सुना, लोकसभा का चुनाव आने वाला है और nitish kumar के गढ़ में जाकर chirag paswan का दहाड़ना, और आपने देखा ही कि chirag paswan कैसे कहीं भी जा रहे हैं तो भीड़ उतनी ही उमड़ रही है, काफ़ी भीड़ उमड़ रही है। हालांकि इनका कहना है कि उनका गढ़ अब नहीं रहा, nitish kumar का यह गढ़ नहीं रहा। लेकिन हम आपको बता दें कि जब लोग जब सॉरी जब उपचुनाव था मोकामा की, मोकामा में उपचुनाव था, तो उस समय भी यही कहा जा रहा था, वहाँ पर भी chirag paswan पहुँचे थे मोकामा में और कह रहे थे कि किसी का गढ़ नहीं होता है, जीत बीजेपी की ही होगी। लेकिन आपने देखा ही, जगजाहिर हुआ कि वो गढ़ अनंत सिंह का ही रहा। लेकिन अब यहाँ पर देखना होगा कि Nalanda की बात कही जा रही है, जहाँ पर nitish kumar की गढ़ है, वहाँ पर chirag paswan भी पहुँचते हैं, तो क्या यह गढ़ nitish kumar का रहेगा या chirag paswan की वजह से nitish kumar की क्षति होगी? चलिए आगे आने वाला चुनाव में हम देखेंगे। तब तक के लिए बने रहें Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।